नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। आज के इस वीडियो में मैं Pharmacy कोर्स पर चर्चा करूंगा। Pharmacy जो कि एक वर्तमान में उभरता हुआ कैरियर है, छात्रों का रुझान इस पर दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है इस ओर। तो आज के इस वीडियो में मैं Pharmacy कोर्स कैसे किया जाता है, इसके पाठ्यक्रम में एडमिशन कैसे लिया जाता है और इसके अंतर्गत होने वाली प्रवेश प्रक्रियाओं के बारे में, इसके पैटर्न के बारे में संपूर्ण जानकारी आपके सामने एक सरल भाषा में प्रस्तुत करूंगा। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है वो है Pharmacy क्या है। ठीक है, यानी what is pharmacy. Pharmacy आप जानते हैं कि एक चमकता उभरता हुआ कैरियर है, इसमें इस क्षेत्र में है और इस क्षेत्र में जाकर आप अपने जो इंटरेस्ट के अनुसार अपने ऑप्शंस चुन सकते हैं और अपना एक उभरता हुआ कैरियर बना सकते हैं। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में मैं Pharmacy पर संपूर्ण जानकारी आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो मैं इसकी शुरुआत करता हूं। सबसे पहले देखिए कि Pharmacy है क्या, इसके बारे में जानेंगे। Pharmacy क्या है तो इसके बारे में हम देखते हैं। Pharmacy को आमतौर पर दुकान के ही रूप में माना जाता है, जिसे मेडिकल या केमिस्ट स्टोर भी कहा जाता है। Pharmacy को प्रोफेशनल और एकेडमिक शब्दों में विज्ञान के ब्रांच के रूप में देखा जाता है, जिसमें दवाइयों की जानकारी जैसे दवाइयाँ कैसे बनती हैं, दवाइयों का डोज क्या होना चाहिए इत्यादि को समझा जाता है। साधारण शब्दों में कहें तो Pharmacy में हेल्थ साइंस और केमिस्ट्री का संबंध होता है। आप इसे मेडिसिन, बायोलॉजी और केमिस्ट्री का मिक्सचर भी कह सकते हैं। ठीक है, क्लिनिकल और हेल्थ कम्युनिटी पर Pharmacy का मुख्य उद्देश्य फोकस करना है। ठीक है, तो आपने देखा कि नॉर्मल भाषा में तो जो Pharmacy होती है उसको एक दुकान के रूप में ही जाना जाता है। एक सामान्य आदमी अगर देखे तो एक Pharmacy को एक दुकान के रूप में, एक मेडिकल स्टोर के रूप में जाना जाता है। लेकिन अगर इसके इसके हम आ, इसके अर्थ के रूप में जाएं तो एक विज्ञान का एक एक शाखा है, इसको एक साइंस के एक ब्रांच के रूप में देखा जाता है, जिसके अंतर्गत दवाइयों की जानकारी और दवाइयों का निर्माण विधि और उसका क्या डोज होना चाहिए और आ, उसका क्या प्रयोग है, क्या उसके डिमेरिट्स और मेरिट्स हैं, साइड इफ़ेक्ट हैं, इस इन सब के बारे में इस क्षेत्र में अध्ययन किया जाता है। ठीक है, और साधारण शब्दों में कहें तो Pharmacy में हेल्थ साइंस और केमिस्ट्री का संबंध होता है। देखिए, हेल्थ साइंस और केमिस्ट्री, या हेल्थ साइंस और केमिस्ट्री का संबंध होता है। और आप इसमें इसे मेडिसिन बायोलॉजी यानी इसे मेडिसिन बायोलॉजी भी और या केमिस्ट्री का मिक्सचर भी कह सकते हैं, ठीक है। इसे मेडिसिन यानी mixture of medicine biology and chemistry, ठीक है। क्लिनिकल और हेल्थ कम्युनिटी पर Pharmacy का मुख्य उद्देश्य फोकस करना है, यानी जो Pharmacy का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्लिनिकल और हेल्थ कम्युनिटी पर फोकस करना है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब आ, अब देखते हैं कि Pharmacy में कौन-कौन से कोर्स होते हैं, ठीक है। Pharmacy एक पाठ्यक्रम है, चूँकि प्रोफेशनल कोर्स है मेडिकल फील्ड का, तो इसमें कौन-कौन से कौन-कौन से कोर्स होते हैं इसके बारे में हम देखेंगे। तो Pharmacy के अंदर मुख्यतः तीन प्रकार के कोर्स होते हैं जो निम्नलिखित हैं। अब ये कोर्स कौन से हैं आप जानते हैं। एक तो है, पहला है डी फार्मा यानी डिप्लोमा इन Pharmacy, दूसरा है बी फार्मा यानी bachelor of bachelor of pharmacy, और तीसरा है एम फार्मा यानी मास्टर ऑफ Pharmacy, ठीक है। ये तो तीन कोर्सेज Pharmacy के अंतर्गत आते हैं और इन इनके बारे में हम आगे जानेंगे। आगे चलते हैं। हाँ, तो सबसे पहले देखिए डी फार्मा के बारे में हम देखते हैं। डी फार्मा क्या है? डी फार्मा यह एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है। यह दो वर्षों का डिप्लोमा वाला कोर्स है और तीन महीनों के लिए इसमें इंटर्नशिप कराई जाती है, यानी दो वर्षों का तो कोर्स है और साथ में तीन महीने की इसमें इंटर्नशिप भी कराई जाती है। इसे हम डिप्लोमा इन Pharmacy भी कहते हैं। अगर आपकी इच्छा Pharmacy के क्षेत्र में ही जाने की है, यदि किसी कारणवश आपके पास पैसे और समय की कमी है, तो ऐसे में डी फार्मा आपके लिए अच्छा विकल्प हो सकता है, ठीक है। देखिए, एक तो ये short time duration job oriented course है, तो अगर आपके पास समय की कमी है या धन की कमी है तो इसकी कीमत अफोर्डेबल है और ये कम समय में पूरा हो जाता है। तो अगर आप के पास पैसे और धन की कमी है तो आप इस कोर्स को अपना सकते हैं अपने करियर को बनाने के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं। भारत में फार्मासिस्ट बनने के लिए यह एक प्रकार का न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता वाला कोर्स माना जाता है, ठीक है। तो देखिए कि अगर फार्मासिस्ट अगर आपको बनना है तो न्यूनतम आपको डी फार्मा करना ही पड़ेगा। तो डी फार्मा एक न्यूनतम योग्यता का, का कोर्स है, तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता वाला कोर्स है जिसके थ्रू आप फार्मासिस्ट बन सकते हैं। वैसे तो बी फार्मा की वैल्यू ज़्यादा है। देखिए, अब बी फार्मा के बारे में हम आगे देखेंगे क्योंकि ये डिप्लोमा लेवल का कोर्स है और बी फार्मा डिग्री लेवल का कोर्स है, तो जाहिर है डिग्री लेवल के कोर्स की वैल्यू ज़्यादा होगी। यदि आपने डी फार्मा पहले कर लिया तो आप बी फार्मा इसके बाद भी कर सकते हैं, जिसे लेटरल एंट्री कहते हैं। इसमें आपको बी फार्मा के दूसरे वर्ष में दाखिला मिल जाता है, ठीक है। जैसे अगर आप बी फार्मा कर चुके हैं, ये सॉरी डी फार्मा कर चुके हैं और अगर आपको डी फार्मा के बाद बी फार्मा करना है तो आपको डायरेक्ट दूसरे वर्ष में दाखिला मिल जाता है, इसे लेटरल एंट्री कहते हैं, ठीक है। तो अगर डी फार्मा के बाद आप प्रैक्टिस नहीं करना चाहते या अपना या आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं तो अगर आप बी फार्मा में एडमिशन लेते हैं तो आपको लेटरल एंट्री के थ्रू द्वितीय वर्ष में या सेकेंड ईयर में प्रवेश डायरेक्ट मिल जाता है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स है। आगे चलते हैं। आप देखिए डी फार्मा के लिए जो शैक्षिक योग्यता है वो क्या है जी। शैक्षिक योग्यता जो ये अभी हम डी फार्मा की बात कर रहे हैं, जो डी फार्मा के लिए जो शैक्षिक योग्यता है, अभ्यर्थी ने अगर साइंस से बारहवीं में पचास प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण किया है, ठीक है, और तब इस स्थिति में अभ्यर्थी इस कोर्स के लिए योग्य माना जाएगा, ठीक है। तो ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट अगर मार्क्स आपके हैं पीसीबी, ठीक है, और आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी अगर आपकी है और बारहवीं में आपके पचास प्रतिशत मार्क्स हैं तो आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हैं। और एससी और एसटी के लिए कुछ छूट इसमें हो सकती है, वो वो छूट फोर्टी से फोर्टी फाइव के बीच में हो सकती है। वो अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग संस्थानों के अनुसार अलग-अलग योग्यता रखी जाती है, ठीक है, ठीक है। अब इसमें अनुमानित फीस क्या है? अनुमानित फीस इसमें अभ्यर्थियों को यह कोर्स करने के लिए निजी कॉलेजों में लगभग एक लाख पचास हज़ार और सरकारी कॉलेजों में लगभग पचास हज़ार अनुमानित फीस उसमें हो सकती है, ठीक है। इसमें निजी और सरकारी दोनों प्रकार के कॉलेजेस अवेलेबल हैं। तो आ, अगर आ, अगर आपकी मेरिट इतनी आ जाती है कि आप, क्योंकि इसमें प्रवेश एक एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू मिलता है, तो अगर आप, आपकी मेरिट इतनी आती है कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो गवर्नमेंट कॉलेज में आपकी फ़ीस लगभग पचास हज़ार होगी और निजी कॉलेज में लगभग डेढ़ लाख रुपया आपकी फ़ीस हो सकती है। इतने पैसों में लगभग आप इस Pharmacy के कोर्स को कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब जैसे हमने अभी तक डी फार्मा के बारे में जाना था, अब मैं बी फार्मा के विषय में चर्चा करूँगा। तो बी फार्मा के बारे में देखते हैं। बी फार्मा चार सालों का अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, जिसे हम बैचलर ऑफ Pharmacy कहते हैं। इस कोर्स में बारहवीं के बाद दो तरीके से एडमिशन ले सकते हैं। पहला डी फार्मा कोर्स कंप्लीट करने के बाद और दूसरा डायरेक्ट बी फार्मा कोर्स करने के लिए। आ, करने के लिए कोर्स के अंदर अभ्यर्थियों को आ, आ, कौन सी दवाई किस रोग में काम आएगी तथा मेडिसिन बनाने की प्रक्रिया आदि को पढ़ाया जाता है, ठीक है। देखिए सबसे पहले तो आप देखिए इसमें आप दो तरीके से प्रवेश ले सकते हैं। एक तो डी फार्मा करने के बाद अगर आप इसमें प्रवेश लेते हैं तो आपको लेटरल एंट्री के थ्रू डायरेक्ट सेकेंड ईयर में प्रवेश मिलेगा। और अगर आप बारहवीं के बाद यानी इंटर के बाद अगर आप इसमें प्रवेश लेते हैं तो आप बैचलर ऑफ Pharmacy के फर्स्ट सेमेस्टर में आप इसमें प्रवेश ले सकते हैं। अब देखिए इस इस कोर्स जब जो बी फार्मा देखिए बी फार्मा जब आप कोर्स करते हैं तो इसमें दवाइयों का यानी मेडिसिन के बारे में बताया पढ़ाया जाता है। इसमें अभ्यर्थियों को कौन सी दवा किस रोग में काम आएगी तथा मेडिसिन बनाने की प्रक्रिया आदि के बारे में इसमें पढ़ाया जाता है, ठीक है।
आगे चलते हैं। बी फार्मा के चार वर्षों के कोर्स में आठ सेमेस्टर होते हैं। देखिए आठ, एक साल में दो सेमेस्टर तो चार साल में आठ सेमेस्टर होते हैं। प्रत्येक सेमेस्टर छः माह के समय अवधि का होता है। अगर आप इन सभी चीज़ों में अपनी रुचि रखते हैं तो आपके लिए एक अच्छा विकल्प सिद्ध हो सकता है। इस कोर्स को करने के बाद आप किसी भी सरकारी या फिर गैर सरकारी क्षेत्रों में आसानी से नौकरी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जैसे कि मैंने पहले बताया कि एक जॉब ओरिएंटेड कोर्स है और इसकी फ्यूचर की बहुत संभावनाएँ हैं, क्योंकि मेडिकल फील्ड में लगातार कैरियर के स्कोप बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि नई नई बीमारियाँ आ रही हैं। देखो अभी कोरोना का समय था, उसमें भी जो ये फार्म, जो जितने भी फार्मासिस्ट थे, नर्सेज थी, उन्होंने अपनी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ये ये कोर्स एक कैरियर के हिसाब से एक बहुत अच्छा विकल्प आपके लिए साबित हो सकता है, ठीक है। और इसको, इस कोर्स को करने के बाद आप सरकारी क्षेत्रों में और गैर सरकारी क्षेत्रों में, यानी गवर्नमेंट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों में आप जॉब पा सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखिए बी, जो बी फा, अभी तक हमने डी फार्मा के बारे में जाना था, बी फार्मा के, के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं। तो बी फार्मा की जो शैक्षणिक योग्यता है वो भी उसके बारे में देखते हैं। यदि आपने बारहवीं में जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान विषयों के साथ पचास प्रतिशत अंकों से उत्तीर्ण किया है तो आप यह कोर्स करने के लिए योग्य माने जाते हैं, ठीक है। तो यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ आपने अगर ये को ये आपने इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की है तो आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल माने जाते हैं। और यानी इसमें मैथ्स और बायो का जो एक दायरा है वो नहीं है इसमें कि मैथ्स मैथ्स हो या बायो हो, आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा आजकल सीबीएसई में मैथ्स और बायो दोनों साथ पढ़ी जाती है तो वो स्टूडेंट भी इस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। अब इसके लिए देखिए, इसके लिए जो अभी और जो क्राइटेरिया है वो फिफ्टी परसेंट का रखा गया है और यहाँ एससी और एसटी के लिए कुछ छूट हो सकती है, फोर्टी से फोर्टी फाइव के बीच परसेंट के बीच में छूट होती है और ये अलग-अलग कॉलेजेस और अलग-अलग प्रदेशों के हिसाब से अलग-अलग है, ठीक है। अब इसके लिए जो बी फार्मा के लिए जो फीस है उसके बारे में चर्चा करते हैं। अनुमानित फीस कितनी है, देखिए ये एक अनुमान है, बाकी फिर आपकी मेरिट पे डिपेंड करता है, आप गवर्नमेंट सीट पा पाते हैं या प्राइवेट सेक्टर में, और अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग कॉलेजेस में अलग-अलग फीसेज हैं। तो एक अनुमान है कि इस कोर्स को करने के लिए आप अभ्यर्थियों को गैर सरकारी कॉलेजों में लगभग तीन लाख से लेकर चार लाख शुल्क देना होगा। यानी प्राइवेट जो कॉलेजेस में है मैं तीन लाख से चार लाख शुल्क में आप ये कोर्स कर सकते हैं। और अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में आते हैं और सरकारी कॉलेजों में इसका शुल्क पचास हज़ार से लेकर पिचासी हज़ार हो सकते हैं, ठीक है। तो प्राइवेट गवर्नमेंट कॉलेजेस में तो काफ़ी अफोर्डेबल है, पचास हज़ार से लेकर पचासी हज़ार तक हो सकता है, ये एक अनुमान है। और अगर प्राइवेट सेक्टर में थोड़ा सा महंगा है, तीन लाख से लेकर चार, चार लाख शुल्क देना होगा, ठीक है। और ये भी अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग कॉलेजों के हिसाब से अलग-अलग है। तो आइए, ये एक जनरल आइडिया है कि आपको कितना खर्च इसमें बी फार्मा के लिए उठाना पड़ेगा, ठीक है। आगे चलते हैं।
अब हम आते हैं एम फार्मा पर। अभी तक हमने डी फार्मा और बी फार्मा के बारे में जाना था, अब हम आते हैं एम फार्मा के बारे में। एम फार्मा यह दो वर्षों का Pharmacy के क्षेत्र में मास्टर डिग्री कोर्स है। देखिए ये मास्टर डिग्री कोर्स है, ठीक है, मास्टर डिग्री कोर्स है और दो वर्षों का है। इस कोर्स के अंतर्गत छात्रों को चार सेमेस्टर पढ़ाए जाते हैं। प्रत्येक सेमेस्टर छः माह की अवधि का होता है। इस कोर्स के अंतर्गत अभ्यर्थी Pharmacy के किसी भी क्षेत्र में अपने अनुसार किसी एक ब्रांच में विशेषज्ञता की डिग्री हासिल कर सकता है, ठीक है। देखिए बी फार्मा के बाद अगर आपको एक स्पेशलिटी या स्पेशलाइजेशन का कोर्स करना है तो तब एम फार्मा कोर्स बहुत अच्छा है। उसके थ्रू Pharmacy की किसी एक ब्रांच में स्पेशलाइजेशन का कोर्स कराया जाता है। इसमें चार सेमेस्टर होते हैं और प्रत्येक सेमेस्टर छः माह का होता है और दो साल का ये कोर्स है, दो साल की ये मास्टर डिग्री कोर्स है Pharmacy के क्षेत्र में, जिसे हम एम फार्मा कहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आप एम फार्मा के लिए योग्यता देखते हैं। एम फार्मा के लिए जो शैक्षणिक योग्यता है, एम फार्मा कोर्स करने के लिए स्टूडेंट्स को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 50% अंकों के साथ मास्टर ऑफ Pharmacy या आ, मास्टर या सॉरी ये तो मास्टर लिखा है हमने, बैचलर होना चाहिए, ठीक है, बैचलर ऑफ Pharmacy, बैचलर यानी ये बी फार्मा, ठीक है, बी फार्मा होना चाहिए। यहाँ पर ये थोड़ी गलती हो गई है, बी फार्मा होना चाहिए, बैचलर ऑफ Pharmacy 50% अंकों के साथ योग्यता होनी जरूरी है, समकक्ष योग्यता होनी अनिवार्य होती है। एम फार्मा में एडमिशन लेने के लिए छात्रों को बी फार्मा की डिग्री और जी पेट टेस्ट देना होता है, ठीक है, एक जी पेट टेस्ट होता है, उसके थ्रू एम फार्मा में प्रवेश मिलता है, ठीक है। तो इसके लिए जो शैक्षिक योग्यता है यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, वो एक तो बी फार्मा में यानी बैचलर ऑफ Pharmacy में 50% अंकों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए और इसके बाद आप एक जी पेट की परीक्षा देंगे और उसके थ्रू उसके स्कोर के आधार पर आपको एम फार्मा में प्रवेश मिलेगा, ठीक है। अब इसकी जो अनुमानित फीस है उसको देखते हैं। अनुमानित फीस उम्मीदवार को Pharmacy के क्षेत्र में मास्टरी या मा, मास, मास्टर डिग्री कोर्स करने के लिए सरकारी कॉलेजों में पचास हज़ार से लेकर एक लाख तक शुल्क देना पड़ता है। वहीं पर गैर सरकारी कॉलेजों में इस कोर्स को करने के लिए अभ्यर्थियों को दो लाख से ले लेकर पाँच लाख तक शुल्क देना पड़ सकता है, ठीक है। तो गैर सरकारियों में दो लाख से लेकर पाँच लाख तक का कोर्स, पाँच लाख तक का शुल्क आपको देना पड़ सकता है। इसके लिए अलग-अलग गैर सरकारी कॉलेजों में इसकी फ़ीस थोड़ी सी कम या थोड़ी सी ज़्यादा भी हो सकती है। छात्र किसी भी गैर सरकारी कॉलेजों में एडमिशन लेने से पहले एक बार शुल्क के बारे में ज़रूर जानकारी ले लें कॉलेज की वेबसाइट से या फिर कॉलेजों में जाकर पता कर लें, ठीक है। तो इसकी जानकारी आप कॉलेज की वेबसाइट से ले सकते हैं या यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से ले सकते हैं या फिर कॉलेजों में जाकर आप फीस की जानकारी ले सकते हैं। सर गवर्नमेंट कॉलेजेस में फ़ीस लगभग पचास से एक लाख के बीच में है एम फार्मा की, और जो प्राइवेट सेक्टर के कॉलेज है वहाँ दो लाख से लेकर पाँच लाख तक का शुल्क आपको देना पड़ सकता है, ठीक है। बेहतर होगा कि इसकी जानकारी आप ले लें, उसके बाद इसके इस ओर कदम रखें। आगे बढ़ते हैं। हाँ, कुछ बातें देखो ध्यान देने वाली बात एक यहाँ पर है, ध्यान दें। आप जिस भी, जिस किसी भी Pharmacy कॉलेज में एडमिशन ले रहे हों, वहाँ कॉलेज, वह कॉलेज पीसीआई और एआईसीटीई द्वारा अप्रूव्ड हो तभी आपकी डिग्री मान्य होगी, अन्यथा आपका समय और पैसा दोनों व्यर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो पीसीआई और एआईसीटीई द्वारा अप्रूव्ड कॉलेज होना चाहिए, अप्रूव्ड संस्थान होना चाहिए, वहाँ से आपको कोर्स करना ठीक रहेगा। अगर, अगर ये आपका कॉलेज या, या पीसीआई या एआईसीटी द्वारा अप्रूव नहीं है तो आपका समय और पैसा दोनों व्यर्थ हो सकते हैं। आगे चलते हैं। हाँ, अब इसमें प्रवेश प्रक्रिया क्या है, इसके लिए, इसके, आ, इसके बारे में देखते हैं। प्रवेश प्रक्रिया इस रोजगार परक मेडिकल कोर्सेज में, इन, इन रोजगार परक मेडिकल कोर्सेज में एंट्रेंस एग्जाम की मेरिट के आधार पर आपको एडमिशन मिलता है। आप गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक के द्वारा भी सरकारी कॉलेजों में डी फार्मा कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य एग्जाम भी होते हैं जिनको पास करने पर आप सरकारी कॉलेज से डी फार्मा कोर्सेज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे जी पेट है, J E pharma, J E E pharmacy, A U या ए I am E E या U P S E E, J E E polytechnic आदि हैं। इसके अलावा जी पेट वगैरह जो हैं, जो अभी मैंने बताया था, वो, एम, वो फिर डिग्री लेवल के कोर्सेज के लिए आ, आ, वो परीक्षा दी जाती है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब देखो डिप्लोमा Pharmacy में जो डिप्लोमा कोर्सेज हैं वो कौन-कौन से होते हैं। डिप्लोमा कोर्सेज भी कई उसमें कई उसमें ब्रांचेस है, तो डिप्लोमा कोर्सेज कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। Diploma courses in pharmacy, course name, duration, ठीक है। ड्यूरेशन तो दो साल का ही होगा। तो एक है डिप्लोमा इन Pharmacy यानी डी फार्मा जिसे कहते हैं, वो दो साल का है। डिप्लोमा इन वेटरनरी Pharmacy जो पशु, जो पशु चिकित्सा Pharmacy है उसको वो उसकी भी अवधि दो साल की है, ठीक है। एक तो मानव चिकित्सा Pharmacy यानी डिप्लोमा इन Pharmacy दो वर्ष का, एक तो डिप्लोमा इन वेटरनरी Pharmacy यानी पशु चिकित्सा Pharmacy, इसकी अवधि भी दो साल की है। अगला है डिप्लोमा इन फार्मास्यूटिकल मैनेजमेंट, इसकी अवधि भी दो साल की है। अगला है post graduate diploma in herbal products, इसकी अवधि वन टू थ्री इयर्स यानी एक से तीन साल की है। पाठ्यक्रम और संस्थान पर यह निर्भर करता है। ये एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है, ठीक है।
अगला है एक दूसरा, अगला पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा एक और है, post graduate diploma in pharmaceutical chemistry, ठीक है। ये भी एक से तीन साल का, वन टू थ्री इयर्स का डिप्लोमा है और यह पाठ्यक्रम और संस्थान पर निर्भर करता है, ठीक है, कि उसकी समय अवधि क्या होगी। आगे चलते हैं। तो ये, ये थे आपके, देखो ये थे डिप्लोमा लेवल के कोर्सेज। अब आगे चलते हैं। अब, अब देखिए, अब मैं आता हूँ डिग्री, अब देखो कुछ और डिप्लोमा लेवल के कोर्सेज हैं, इनको देखिए। ये देखिए, post graduate diploma in pharmaceutical chemistry one two three years, पाठ्यक्रम और संस्थान पर निर्भर करता है। Post graduate diploma in pharmaceuticals regulatory affairs one two three years, पाठ्यक्रम और संस्थान पर निर्भर करता है। इसके अलावा अन्य, अन्य कोर्सेज हैं, post graduate diploma in pharmaceutical management two years. अगला है post graduate diploma in technical and analytical chemistry, यह है टू इयर्स। तो इतने ये डिप्लोमा लेवल के कोर्सेज हैं। आगे चलते हैं। अब मैं आता हूँ डिग्री लेवल के कोर्सेज पे, इनको देखिए। Degree bachelor degree in pharmacy यानी, यानी जो डिग्री लेवल के कोर्सेज Pharmacy मैंने बी फार्मा कोर्सेज जो हैं उन वो कितने प्रकार के हैं देखिए। पहला तो बैचलर ऑफ Pharmacy यानी बी फार्मा फोर इयर्स चार साल का है। Bachelor of pharmacy in on bachelor of pharmacy in honours तो ये भी, ये भी चार साल का है। अगला है bachelor of pharmacy in pharmaceutical chemistry, ये भी चार साल का है। अगला है bachelor, bachelor of pharmacy in Ayurvedic four years. अगला है bachelor of pharmacy plus master of business administration यानी B pharma plus M B A, ये एक ड्यूअल डिग्री यानी इंटीग्रेटेड कोर्स है, ये पाँच साल का कोर्स है। काफ़ी ये काफ़ी रोजगार, रोजगार परक कोर्स है, क्योंकि अगर आप बी फार्मा के बाद एम बी ए अलग से करेंगे तो आपको दो साल देने होंगे, लेकिन अगर आप इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड कोर्स करते हैं या ड्यूअल डिग्री करते हैं तो B pharma plus M B A आपको पाँच साल में आपकी ये डिग्री पूरी हो जाएगी, तो आपको एक साल का फ़ायदा होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है। तो ये थे डिग्री लेवल के कोर्सेज। आगे चलते हैं। हाँ, अब देखो ये पोस्ट ग्रेजुएट, जो पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज हैं, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल के जो कोर्सेज यानी एम फार्मा लेवल के कोर्सेज हैं वो, वो कौन कौन से हैं उनके बारे में देखिए। Master of pharmacy M pharma two years का है। अगला M pharma in, M pharma in bio pharmaceutics and pharmacokinetics, ये टू इयर्स का है। अगला है M pharma in biotechnology two years का है। अगला है M pharma in clinical pharmacy, ये भी टू इयर्स का है, ठीक है। तो ये मास्टर डिग्री के प्रोग्राम है। आगे चलते हैं। हाँ, अब देखिए पीएचडी लेवल के भी आप प्रोग्राम इसमें <laughs> दे रखे हैं, आप इनको देखो। अगर आप आगे पीएचडी कोर्सेज में जाते हैं तो पीएचडी यानी doctoral degree courses in pharmacy, उसमें आप किन किन क्षेत्रों में कर सकते हैं। पीएचडी इन Pharmacy है थ्री इयर्स का, लगभग तीन साल आपको देने होंगे। इसके अलावा पीएचडी इन फार्मेटिक्स फार्मास्यूटिक्स तो आपको थ्री इयर्स इसमें देना होंगे। PhD in pharmaceutical medicine three years और पीएचडी इन फार्मास्यूटिकल बायोटेक्नोलॉजी इसमें भी तीन साल यानी तीन साल लगभग आपको पीएचडी के लिए देने ही होंगे। आगे चलते हैं। हाँ अब देखो ये मेन चीज़ अब आती है कि फार्मासिस्ट फार्मासिस्ट में रोज़गार के क्षेत्र क्या क्या है। Pharmacy का कोर्स सफलतापूर्वक कंप्लीट करने के बाद अभ्यर्थियों को Pharmacy के क्षेत्र में बहुत सारे नौकरी के विकल्प मिल जाते हैं, जिसमें उनको एक अच्छी नौकरी के साथ साथ सैलरी भी अच्छी मिल जाती है, ठीक है। फार्मासिस्ट के लिए निम्नलिखित रोजगार के क्षेत्र उपलब्ध हैं, देखिए क्या क्या है। Pharmacy करने के बाद आप मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव बन सकते हैं, clinical researcher, market research and analyst, market medical writer, analytical chemist, pharmacist, इसके अलावा मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव यानी एम आर कहते हैं जिसे, फिर आ गया वो, और क्लिनिकल रिसर्चर, और इसके अलावा ऑन्कोलॉजिस्ट और एनालिटिकल केमिस्ट और रेगुलेटरी मैनेजर, ठीक है। तो इतने विकल्प ये मेडिकल फील्ड में हैं जो कि फार्मासिस्ट के लिए उपलब्ध हैं। Pharmacy कोर्स करने के बाद आप इन क्षेत्रों में जा सकते हैं, अलग-अलग डिप्लोमा या डिग्री लेवल के कोर्सेज करने के बाद। हाँ, अब देखिए Pharmacy कोर्स की फ़ीस हम डिस्कस कर चुके हैं, लगभग एक जनरल आइडिया आप फिर डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। Pharmacy कोर्सेज में जो फीस है, फार्मा फार्मा कोर्स करने की फ़ीस सरकारी और प्राइवेट कॉलेजों में अलग-अलग होता है, जो कि बीस हज़ार से एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये प्रति साल होती है। सरकारी कॉलेज में भी फीस बिल्कुल कम होती है और उनकी मान्यता भी अधिक होती है, ठीक है। ये इस पॉइंट को हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। जो फीस हमने डिस्कस की थी वो ईयरली हो सकती, ईयरली या मंथली के हिसाब से हो सकती है, ठीक है। देखिए यहाँ बीस हज़ार से एक लाख पचास हज़ार रुपये प्रति साल, ठीक है, ये सरकारी कॉलेजेस में हो सकती है, ठीक है। सरकारी कॉलेजेस में यानी गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ीस बहुत कम होती है और उनकी मान्यता भी अलग अधिक होती है, ठीक है। आप देखिए Pharmacy करियर में स्कोप क्या-क्या हो सकते हैं। Pharmacy में career scope, ठीक है। पूरी दुनिया में भारत अकेला एक ऐसा देश है जिसके पास अमेरिकी दवा नियामक U S F D A के मानकों के अनुरूप अमेरिका से बाहर सबसे अधिक संख्या में दवा बनाने के प्लांट है, ठीक है। अमेरिका से के बाहर सबसे अधिक, अधिक दवा बनाने का प्लांट भारत में है, जिसके कारण भारतीय फार्मा उद्योग मात्रा के आधार पर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा बाजार बन गया है, ठीक है। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा बाजार बन गया है। 2024 तक देश का फार्मा उद्योग पैंसठ अरब डॉलर की ऊंचाई तक पहुंचने का अनुमान है। बहुत ही अच्छा करियर विकल्प आगे ये हो सकता है। जाहिर है कि जैसे जैसे फार्मा सेक्टर बढ़ेगा वैसे वैसे करियर के मौके भी तेज़ी से बढ़ेंगे। आगे चलते हैं।
अगर आप ट्वेल्थ में विज्ञान विषय के छात्र हैं, विभिन्न रोगों में लाभ पहुँचाने वाली दवाओं की खोज एवं निर्माण में रुचि रखते हैं तो Pharmacy के इस, इस क्षेत्र में करियर की बेहतरीन संभावनाएँ प्राप्त कर, कर सकते हैं। Pharmacy कोर्स करने के बाद drug manufacturing, drug research, drug marketing, pharma pharmacovigilance pharmacovigilance, hospital pharmacy, resource management आदि क्षेत्रों में अपना कैरियर बना सकते हैं। ड्रग मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में molecular biologist, pharmacologist, toxicology toxicologist, medical investigator जैसे कार्य होते हैं, जहां नई नई दवाओं की खोज व विकास संबंधी कार्य किए जाते हैं। वहां रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। ठीक है, अब इसमें आता हूँ मैं कुछ कैरियर, महत्वपूर्ण कैरियर विकल्प जो अपना सकते हैं Pharmacy कोर्स करने के बाद, महत्वपूर्ण कैरियर विकल्प, ठीक है, जो मोस्टली कॉमन है। पहला है फार्मासिस्ट। अस्पतालों एवं स्वास्थ्य केंद्रों में मेडिकल परीक्षणों के संदर्भ में फार्मासिस्ट की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। इस इन पर दवाइयों और चिकित्सा संबंधी अन्य सहायक सामग्रियों के भंडारण, स्टॉकिंग और वितरण की जिम्मेदारी होती है। वही रिटेल सेक्टर में फार्मासिस्ट को एक बिजनेस मैनेजर की तरह काम करना होता है। ठीक है, तो स्वास्थ्य संस्थानों में या मेडिकल जो अस्पतालों में या स्वास्थ्य संस्थानों में जो फार्मासिस्ट की भूमिका मेडिकल परीक्षण परीक्षणों के लिए होती है, दवाइयों के डिस्ट्रीब्यूशन, चिकित्सा संबंधी सहायक सामग्रियों के भंडारण, स्टॉकिंग और वितरण की जिम्मेदारी इस पर होती है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो पहला इसका जो विकल्प फार्मासिस्ट है। अगला है क्लिनिकल रिसर्च। इसमें देखिए क्लिनिकल रिसर्च, इसके तहत नई दवाइयों पर रिसर्च की जाती है। वह आ, कितनी कितनी सुरक्षित और असरदार है। दवाइयों की स्क्रीनिंग संबंधी काम में नई दवाइयों या फॉर्मूलेशन का पशु मॉडलों पर परीक्षण करना या क्लिनिकल रिसर्च करना शामिल है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला है क्वालिटी कंट्रोल। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्वालिटी क्वालिटी देखिए फार्म फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्वालिटी ये कुछ गलत छप गया है, तो ये कंट्रोलर है। ठीक है, तो फॉर फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में क्वालिटी कंट्रोलर का काम काफ़ी अहम होता है। ये यह सुनिश्चित करते हैं कि किसी दवा को लेकर कंपनी द्वारा जो नतीजे बताए जा रहे हैं वे सुरक्षित व असरदायी हैं या नहीं। ठीक है, आगे चलते हैं। आप देखो pharma pharma teaching career, pharma teaching career, M pharma या पीएचडी करने के बाद किसी भी निजी या सरकारी संस्थान में शिक्षक के रूप में अपना कैरियर बना सकते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं अनुसंधान क्षेत्र।
अनुसंधान क्षेत्र सरकारी शोध संस्थान व निजी कंपनियाँ नई दवाइयों की खोज व पुरानी दवाइयों की क्षमता वृद्धि के लिए लगातार अनुसंधान करती रहती है। आप चाहें तो अपनी क्षमता और ज्ञान का इस्तेमाल नए उत्पादों के विकास में करने के लिए निजी, किसी निजी या सार्वजनिक अनुसंधान संगठनों से जुड़ सकते हैं। तो इसमें अनुसंधान का भी स्कोप है। आगे चलते हैं, ठीक है। अब जो अंतिम विकल्प है, देखिए अगर जो कॉमन है और सबसे कॉमन भी है वो है खुद का मेडिकल स्टोर। खुद का मेडिकल स्टोर भी आप खोल सकते हैं। डी फार्मा या बी फार्मा करने के बाद अगर आप नौकरी नहीं करना चाहते हैं तो आप खुद का मेडिकल स्टोर मतलब दवा दुकान भी खोल सकते हैं। आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि दवा दुकान खोलने के लिए लाइसेंस की ज़रूरत होती है, जिसे सिर्फ डी फार्मा या बी फार्मा डिग्री धारक ही प्राप्त कर सकता है, ठीक है। देखिए मेडिकल स्टोर खोलने के लिए एक लाइसेंस की ज़रूरत होती है, जो लाइसेंस केवल डी फार्मा या बी फार्मा धारक को ही मिलता है। इसलिए मेडिकल स्टोर खोलना भी एक अच्छा करियर विकल्प हो सकता है Pharmacy करने के बाद। आगे चलते हैं। अब देखिए कुछ प्रमुख संस्थान दिए गए हैं जहां आप एडमिशन ले सकते हैं। तो ये तो ऑल इंडिया लेवल पे है, टॉप कॉलेजेस हैं। देखो टॉप कॉलेजेस है Punjab university Chandigarh, institute of chemical technology Mumbai, Birla institute of technology and science Pilani, ठीक है। और इसके अलावा national institute of pharmaceutical education and research SAS Nagar, Manipal college of pharmaceutical sciences या अन्नामलाई यूनिवर्सिटी अन्नामलाई नगर, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, आप देखिए यहाँ कुछ और संस्थान दे रखे हैं। Best pharmacy course institute colleges, Delhi institute of pharmaceutical sciences and research Delhi में, जामिया हमदर्द नई दिल्ली, गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी नई Delhi, national institute of pharmaceutical education and research Chandigarh. अगला है Bombay college of pharmacy Mumbai, institute of pharmacy C S J M university Kanpur. अगला है कॉलेज ऑफ Pharmacy दिल्ली विश्वविद्यालय दिल्ली, ठीक है। आगे चलते हैं, ठीक है। अब आ, मैं आता हूँ जो उत्तराखंड में कॉलेजेस हैं, government pharmacy colleges in Uttarakhand. तो list of six government pharmacy college Uttarakhand polytechnic. तो जो जो छः गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेजेस हैं जहाँ से Pharmacy में डिप्लोमा किया जाता है वो महत्वपूर्ण है आपके लिए, इनको देखिए आप। तो ये छः पॉलिटेक्निक कॉलेज कौन कौन से हैं, तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जीपी काशीपुर में है, ठीक है। इस, इसके लिए आप पॉलिटेक्निक के थ्रू यहाँ एडमिशन ले सकते हैं। अगला है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक टेहरी, एक टेहरी में भी है। अगला है government polytechnic GPD Dehradun, Dehradun में भी है। आगे चलते हैं। अगला है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जीपी नैनीताल। अगला गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक उत्तरकाशी जीपी, इसको खेरी खीरी कहते हैं, ठीक है, उत्तरकाशी में स्थित है।
अगला है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जीपी लोहाघाट, चंपावत में भी ये अवेलेबल है, ठीक है। आगे चलते हैं, आप देखिए जो बी फार्मा के लिए जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उन पर चर्चा करते हैं। जो बी फार्मा के लिए जो उत्तराखंड में, देखो हम उत्तराखंड की बात कर रहे हैं तो उत्तराखंड में जो कॉलेजेस हैं government pharmacy college in Uttarakhand, उसमें देखिए गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय ये हरिद्वार में है, यहाँ बी फार्मा और डी फार्मा कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसके अलावा H N B Uttarakhand medical education university यानी Hemvati Nandan Bahuguna Uttarakhand medical education university, यहाँ भी बी फार्मा और डी फार्मा कोर्सेज अवेलेबल है, ये देहरादून में है। इसके अलावा एक और है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी, ये, ये क्या बोलते हैं गढ़वाल में, श्रीनगर गढ़वाल, यहाँ भी बी फार्मा और डी फार्मा अवेलेबल हैं। इसके अलावा कुमाऊँ यूनिवर्सिटी, कुमाऊँ यूनिवर्सिटी देखिए यहाँ भी नैनीताल में, यहाँ भी बी फार्मा और डी फार्मा कोर्सेज अवेलेबल है। इसके अलावा Kumaon university S S J campus में भी, में भी ये अल्मोड़ा, यहाँ भी B pharma D pharma courses available हैं। इसके अलावा उत्तराखंड टेक्निकल यूनिवर्सिटी यहाँ भी ये प्रेमनगर, ये देहरादून में B pharma D pharma courses available हैं, ठीक है। तो ये थी, ये कुछ मैंने कॉलेजेस आपको बता के बताए हैं, यानी पॉलिटेक्निक कॉलेज और Pharmacy कॉलेज या पॉलिटेक्निक कॉलेज और डिग्री लेवल के कोर्सेज जहाँ बी फार्मा कॉलेज के के बारे में मैंने आपको गवर्नमेंट कॉलेज की जानकारी दिया, और प्राइवेट कॉलेज तो बहुत सारे उत्तराखंड में हैं, ठीक है। तो ये थी Pharmacy से संबंधित जानकारी। मुझे उम्मीद है कि ये आपके लिए बहुत काम आएगी। आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, जिससे कि आपको Pharmacy, Pharmacy से संबंधित संपूर्ण जानकारी लगभग मिल जाएगी, ठीक है। आ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक तुरंत पहुँचे, ठीक है। जो भी विद्यार्थी Pharmacy कोर्स में अपना करियर बनाना चाह, बनाना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत आ, ये लाभदायक होगा, इससे उनको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो इसलिए आपको इसको अधिक से अधिक अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। बाकी की जानकारी मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा, अगले वीडियो में किसी और टॉपिक पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार, बेस्ट ऑफ लक।